Hello guys, welcome to my channel. दोस्तों, oil rig industry में आप जॉब करना चाहते हैं, उसके बारे में रिक्वायर्ड कोर्स के बारे में बात करेंगे। अगर आप इसे पहले ही कर लेते हैं, टाइम वेस्ट नहीं होगा, आपको इजी एक्सेस हो जाएगी। Oil rig industry में Offshore हो, ऑनशोर हो, ड्रिलिंग सेक्टर हो, कहीं पर भी अगर आप जॉब करना चाहते हैं, रिफाइनरी में, पेट्रोकेमिकल में, इस कोर्स की डिमांड की जाएगी, आपसे मांगा जाएगा आगे चल के। उस वक्त आपके पास नहीं रहेगा, टाइम वेस्ट हो जाएगा, आपको फिर वापस कर दिया जाएगा, आप फिर आएंगे उस कोर्स को करेंगे। मेरे कमेंट बॉक्स में बहुत सारे लोग बोल रहे थे, पूछ रहे थे कि सर कुछ ऐसा कोर्स मुझे बताइए, अगर मैं पहले ही कर लेता हूं तो oil rig industry में जॉब करने के लिए एक्सेस मिलना आसान हो जाए और मुझे आसानी से जॉब मिल जाए oil rig industry में, ताकि मैं अपने फ्यूचर को और ब्राइट कर सकूं और ज़्यादा पैसा कमा सकूं और लाइफ में कुछ करना चाहता हूं। तो इस कोर्स के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, थोड़ा भी स्किप करने जैसा ये वीडियो नहीं है। स्किप करेंगे कुछ ना कुछ मिसिंग हो जाएगी आपसे और आधी अधूरी जानकारी किसी काम का नहीं है। हर फील्ड की अपनी अलग-अलग रिक्वायरमेंट होती है, अलग-अलग सर्टिफिकेशन आपको दिखाना पड़ता है, आपको देना पड़ता है। देखो, अगर आपने पढ़ाई कर रखा है, अभी एडिशनल कोर्स के बारे में बाद में बात करूंगा। अगर आप बीटेक इन पेट्रोलियम इंजीनियरिंग, सुनना मेरी बात को मैं क्या बोल रहा हूं, अगर आपने बीटेक कर रखा है, बीटेक इन पेट्रोलियम इंजीनियरिंग या BTech in petroleum refinery engineering, ये अलग-अलग चीज़ें हैं। उसके बाद बी और बीटेक इन पेट्रोलियम इंजीनियरिंग। फिर से मैं बताता हूं, अगर आपने बीटेक कर रखा है पेट्रोलियम इंजीनियरिंग में, बीटेक कर रखा है, BTech in petroleum refinery engineering अगर आपने इसमें कर रखा है, बी और बीटेक इन पेट्रोलियम इंजीनियरिंग अगर आपने इसमें बीटेक कर रखा है, इन जो मैंने ये फील्ड बताया, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। आप इसी फील्ड के लिए बने हैं, अपने आप को जो आपने पढ़ाई किया है, अपने आप को जो बनाया है, इसी फील्ड के लिए बने हैं। अब इसके अलावा और भी क्या-क्या कुछ कोर्स हैं उसे भी आपको करना ज़रूरी होगा। अगर आप जो मैंने बताया ना बीटेक इन पेट्रोलियम इंजीनियरिंग, अगर कोई नहीं किया है तब भी जो अभी जो इसके बाद में जो कोर्स बताने जा रहा हूँ वो कोर्स करना ज़रूरी है उनके लिए, चाहे वो बीटेक वाले हों या दूसरे डिपार्टमेंट वाले हों। अगर बीटेक नहीं भी किया आपने, दूसरे किसी काम में आप जा रहे हैं, तो बुसाइट, इसको बुसिट भी लोग बोलते हैं, बुसाइट भी लोग बोलते हैं, B O S I E T, okay. Basic offshore safety induction and emergency training इसका फुल फॉर्म है, शॉर्ट में इसको बुसाइट बोलते हैं, ओके। और ये ड्यूरेशन इसका तीन दिन लगता है, इसको इस, इस ट्रेनिंग को कंप्लीट करने के लिए थ्री डेज लगता है। और प्राइस ये वेरी करता है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन कराती है इंडिया में और अलग-अलग प्राइस है, तो प्राइस के बारे में आप चेक कर लीजिएगा ऑनलाइन। और इसकी वैलिडिटी होता है, ऐसा नहीं है कि इसका सर्टिफिकेशन लाइफ टाइम है, नहीं, फोर इयर्स के लिए होता है ये। फोर इयर्स के बाद आपको ये अपडेट करना होगा, रिफ्रेश करना होगा इस सर्टिफिकेट को। तो ये बुसाइट एक तो आपको करना ही चाहिए और करना ही पड़ेगा। ये क्या है एक्चुअली बुसाइट? ये एक, एक ट्रेनिंग है, सेफ्टी ट्रेनिंग है, ओके। ये बुसाइट का मतलब ही होता है Basic offshore safety induction and emergency training, ठीक है, इमरजेंसीज के बारे में है, कुछ सेफ्टी वैल्यू के बारे में बताया जाएगा, सेफ्टी इंडक्शन के बारे में बताया जाएगा, जहाँ पे आप काम कर रहे हो वहाँ पे क्या क्या आपको प्रिकॉशन लेना है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। उसके बाद हेलीकॉप्टर से रिलेटेड होता क्या है कि Offshore में अक्सर लोग हेलीकॉप्टर से ट्रेवल करते हैं मैक्सिमम, तो हेलीकॉप्टर से ट्रेवल करने से पहले कुछ सेफ्टी प्रिकॉशंस के बारे में आपको जानना जरूरी है। उस कोर्स का नाम है HUET, H U E T, HUET करके है, helicopter under water escape training. अगर इन केस कुछ हो जाता है तो आपको एस्केप कैसे करना है, पानी के अंदर से कैसे अपने आप को बचाना है, बहुत सारी चीज़ें हैं। ये भी सेफ्टी ट्रेनिंग है और ये सिर्फ एक दिन का होता है, ओके, और ये भी चार साल के लिए वैलिड होता है। फोर इयर्स के बाद आपको इसको रिन्यूअल कराना है, रिफ्रेश कराना है आपको, चार साल तक ये वैलिड है। तो ये चीज़ है। अगर आप ये दो कोर्स कर लेते हैं और आप अपने सीवी में इसका सर्टिफिकेशन लगा देते हैं तो सीवी आपकी बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगी। ऐसा लगेगा कि ये बंदा प्रोफेशनल है और इसी काम के लिए बना है, किसी तरह का कोई फेक नहीं है। और ये सर्टिफिकेट इंटरनेशनली होता है, आप कहीं पर भी इसको जा सकते हैं। ऐसा नहीं कि इंडिया में आप किए हो तो इंडिया के लिए वैलिड है, नहीं, ये इंटरनेशनल होता है। आपने अगर BTech in petrochemical, BTech in petroleum refineries, B और बीटेक इन पेट्रोलियम इंजीनियरिंग में अगर आपने बीटेक किया है तो ये आप एक ऑलरेडी प्रोफेशनल है, आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन कोई अगर Offshore में काम करना चाहता है, दूसरा डिपार्टमेंट है, कोई वेल्डर ही है, ठीक है, कोई कोई इलेक्ट्रीशियन ही है, Offshore में काम करना चाहता है जहाँ Offshore प्लेटफॉर्म बन रही है, या कोई ड्रिलर है, कोई है, तो उसे ये चीज़ की ज़रूरी कंपलसरी होता है, बुसाइट और हुइट, ये दो चीज़। ऐसे कोर्स बहुत हैं। आप जैसे प्लांट के अंदर में एंट्री करेंगे, H two S, work and height, बहुत सारी चीज़ें हैं, उसकी ट्रेनिंग धीरे धीरे वो लोग खुद ही देते हैं। आपको पहले से उसकी ट्रेनिंग अगर आपने कर रखा है तो अच्छी बात है, नहीं तो उसको स्पेशल पहले से ट्रेनिंग करके रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वहाँ जाने के बाद आपको खुद ही वो ट्रेन कर देंगे। Okay guys, I think clear हो गया होगा। अगर आप पहली बार हो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बहुत अच्छी अच्छी करियर के रिगार्डिंग बातें होती रहती हैं, बहुत ही नॉलेजफुल बातें होती रहती हैं। दोस्तों अपना ध्यान रखिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।